Each small square in the diagram has a side length of 1 centimeter. तो हमारा ये जो डायग्राम है, ये जो ग्रिड है, यहाँ पर किसी भी एक छोटे वाले square का जो साइड लेंथ है ये वन सेंटीमीटर के बराबर है। यानी कि हमारे इस square के area की अगर बात की जाए तो इसका area ये वन सेंटीमीटर टाइम्स वन सेंटीमीटर यानी कि वन square सेंटीमीटर के बराबर होगा। इसका मतलब है कि एक छोटा square हमारे इस ग्रिड पे, इस स्क्रीन पे कुल वन square सेंटीमीटर का area कवर कर रहा है। तो हमें पता लगाना है what is the area of the figure. हमें पता करना है कि ये जो फिगर हमें दिया हुआ है इसका area कितना होना चाहिए। तो इसका area पता लगाने का मतलब है कि हमें ये पता करना है कि हमारा ये फिगर इस ग्रिड पे, इस स्क्रीन पर कुल कितनी स्पेस कवर कर रहा है। तो इसे पता करने का एक तरीका तो ये है कि हम अपने इस फिगर पर अपने ये छोटे वाले स्क्वायर्स रखते जाएं इस तरीके से कि ना ही तो ये स्क्वायर्स ओवरलैप करें एक दूसरे से और ना ही ये हमारे इस फिगर की बाउंड्री से बाहर निकलें। तो जितने भी ये छोटे वाले स्क्वायर्स हम इस पूरी फिगर पर रख पाएंगे इस तरीके से कि ये सभी स्क्वायर्स इसको कंप्लीटली कवर कर लें, हम कह पाएंगे कि उतने ही स्क्वायर्स हमारा area होना चाहिए। क्योंकि एक square का area यहाँ पर वन square सेंटीमीटर के बराबर है, तो जितने भी स्क्वायर्स इसको कवर करेंगे हमारा area उतने ही square सेंटीमीटर्स हो जाएगा। मैं कहना चाहती हूँ कि अगर मैं यहाँ पर एक यूनिट square ले लूँ, यानी कि वन square सेंटीमीटर का square ले लूँ और इस तरीके से अपने फिगर पर रखती जाऊं बारी-बारी से, और बाद में हम गिन लें इन स्क्वायर्स को कि हमने कितने स्क्वायर्स रखे हैं अपने इस पूरी फिगर पे। तो आप देख सकते हैं कि हम बारी-बारी से यहाँ पर अपने स्क्वायर्स, अपने ये यूनिट स्क्वायर्स रखते जा सकते हैं और गिन सकते हैं। लेकिन इसके अलावा एक दूसरा तरीका भी है, और दूसरा तरीका ये है कि अगर हम यहाँ पर अपने इस फिगर को बांट दें दो फिगर्स में, यानी कि अगर मैं अपने इस फिगर को बांट दूं यहाँ पर इस तरीके से, यहाँ पर ये मेरा एक rectangle हो जाएगा और इसी तरीके से यहाँ पर ये वाला मेरा दूसरा rectangle हो जाएगा। इस फिगर को हम मान सकते हैं कि हमने एक के ऊपर एक rectangle इस तरीके से रखा हुआ है। और अब अगर हम area निकाल लें इन दोनों रेक्टेंगल्स का अलग-अलग और इन एरियाज को जोड़ दें तो हमें इस पूरे फिगर का area मिल जाना चाहिए। तो अगर हम इस नीचे वाले rectangle की बात करें तो अगर हम इस rectangle को दो ग्रुप्स में बांट दें। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये हमारा दो ग्रुप हो गया और यहाँ पर हर एक ग्रुप में हमारे पास कुल one, two, three, four, five, six और सेवन ऐसे छोटे छोटे square सेंटीमीटर्स के स्क्वायर्स हम रख सकते हैं। तो हमें पता है कि एक square सेंटीमीटर की साइड लेंथ ये वन सेंटीमीटर है, तो सेवन ऐसे square सेंटीमीटर्स की साइड लेंथ मिलाकर ये बराबर हो जाएगी कुल सेवन सेंटीमीटर्स के। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इस नीचे वाले rectangle में हम कुल मिलाकर टू टाइम्स सेवन ऐसे square सेंटीमीटर्स रख सकते हैं जो कि इस rectangle को कंप्लीटली कवर कर लेंगे और इस rectangle का area ये हो जाएगा टू सेंटीमीटर्स टाइम्स सेवन सेंटीमीटर्स यानी कि फोर्टीन square सेंटीमीटर्स के। और इसी तरीके से ये जो ऊपर वाला rectangle है इसे हम बांट सकते हैं कुल वन, टू, थ्री, फोर, फाइव ऐसे ग्रुप्स में और हर एक ग्रुप में यहाँ पर हम ऐसे कुल टू यूनिट स्क्वायर्स रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये जो rectangle है इसका ये साइड ये टू यूनिट्स के बराबर है, क्योंकि एक square का साइड लेंथ है वन सेंटीमीटर, तो ऐसे दो स्क्वायर्स का साइड लेंथ मिलाकर टू यूनिट्स के बराबर हो जाएगा और इसकी ये वाली जो लेंथ है ये बराबर हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर्स के, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर कुल ऐसे फाइव स्क्वायर्स हैं। तो यहाँ पर हमारे पास फाइव ग्रुप्स हैं टू यूनिट स्क्वायर्स के, तो इसका area ये बराबर हो जाएगा फाइव टाइम्स टू यानी कि टेन square सेंटीमीटर्स के। और आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि हमारे इन rectangles का जो area है ये इनकी लेंथ टाइम्स इनकी विड्थ के बराबर है। यहाँ पर इस rectangle का area फाइव टाइम्स टू जो कि इसकी लेंथ और विड्थ है उसका प्रोडक्ट है, इसके बराबर है। और इस वाले rectangle का area भी टू टाइम्स सेवन यानी कि इसकी लेंथ टाइम्स इसके विड्थ के बराबर है। तो इस पूरे फिगर का area ये हो जाएगा ten square centimetres plus fourteen square centimetres के। यहाँ पर हम इन दोनों rectangles के एरियाज को जोड़ दे रहे हैं और ये बराबर हो जाएगा कुल 24 square सेंटीमीटर्स के।